कर्नल वी एच सिसोदिया व सूबेदार ए आई जी लालचंद पारिक के मार्गदर्शन में बच्चों की नौवीं से ही कैरियर काउंसलिंग करके उन्हें उच्च दर्जे की डिफेंस की तैयारी करवाई जाती है। इस साल 23 बच्चों ने आर्मी की भर्ती पास की। Address Gyan Jyoti public school एवं डिफेंस व sports academy, CBSE affiliated English medium, नजदीक Darba bus stand, Manak Diwan. Contact number triple nine two five seven double one double one, eight nine two nine double five double one double one.
नमस्कार, मैं हूं प्रमोद और आप देखना शुरू कर चुके हैं दी Sadaknama डॉट कॉम। इस वक्त मैं मौजूद हूं ऐलनाबाद विधानसभा क्षेत्र के गांव शाहपुरिया में और जैसा कि आप सब लोग जानते हैं कि दी Sadaknama डॉट कॉम की जो चुनाव यात्रा है वो गांव-गांव जा रही है और हम गांव के मुद्दे के साथ-साथ जो है किसानी से जुड़ी हुई तमाम जो चीज़ें हैं वो आपको दिखा रहे हैं। और हमारे साथ इंटेलिजेंस ब्यूरो के असिस्टेंट डायरेक्टर हैं, रिटायर्ड हैं, जो सही राम गोदारा। और जैसा कि आप सब लोग जानते हैं कि रिटायरमेंट होने के बाद जो है इन्होंने यहाँ पे ये बालू रेत का जो खेत है, यानी कि बिल्कुल टीले होते थे यहाँ पे, और अब यहाँ पे जो है बाग है वो लहला रहे हैं। और बाग की जो फसल है, हिसार सफ़ेदा जो बाग है उन्होंने छः एकड़ में लगाया है और वैसे तो बारह एकड़ में है, जिसमें से दस एकड़ में हिसार सफ़ेदा और जो है चार एकड़ में जो अनार लगाया है सिंदूरी भगवा। और यहाँ पे क्योंकि मैं आपको दिखाऊंगा तस्वीरें दूसरी साइड भी कि ग्रीन एनर्जी यानी कि सौर ऊर्जा सिस्टम से जो यहाँ पे ड्रिप सिस्टम से जो है यहाँ पे जो है सिंचाई की जाती है। टैंक बनाया हुआ है और जो है सौर ऊर्जा के जो जहाँ से बिजली पैदा होती है और यहाँ पे जो है ड्रिप सिस्टम है सारा वो चलता है। एक फसल जो है ये ले चुके हैं, करीब दो लाख रुपए इस बाग से इनकम हुई इनकी। और चूँकि अभी एक फसल है वो और तैयार है। और इसके साथ साथ जैसा कि आप सब लोग जानते हैं कि यहाँ पे उपचुनाव हो रहा है, चुनाव को लेकर के हम चुनाव के साथ साथ जो है खेती किसानी से जुड़े हुए तमाम मुद्दों को लेकर के हम चर्चा करते हैं। हमारे साथ इस वक्त सही राम गोदारा हैं। गोदारा जी, इस बार जो पहली फसल आपने बाग की ली, आ, कितना मुनाफा हुआ उससे? और फसल जैसे आप बता रहे थे कि सीज़न से कुछ पहले ही आपकी फसल है वो तैयार हो गई थी।
हाँ, इससे मुझे कोई दो लाख के करीब जो है हो गया था और मार्केट में मैं नहीं ले गया था।
जी।
ये लोकल जो गांव है, यहाँ दस बारह गांव है लोकल, वहाँ कोई और तो अमरूद का बाग है नहीं।
जी। जी।
और मेरे बाग की जो फसल है उसकी क्वालिटी बहुत अच्छी लोगों ने पसंद की और काफ़ी दूर दूर से दस बारह पंद्रह पंद्रह किलोमीटर से बीस किलोमीटर से लोग जो है अमरूद ले जा रहे थे और यहीं से मेरा सब कुछ ले गए।
बात प्रॉफिट की जो कह रहे हैं तो मेरा अभी मैंने जो है उसका हाफ ही प्रोडक्ट लिया था, आधा प्रोडक्ट मैंने झाड़ दिया था, क्योंकि मेरे पौधे अभी छोटे थे, ये कोई पौने दो साल के हुए थे उस टाइम तक। तो मैंने सोचा कि कहीं डी शेप ना हो जाए पौधे सारे, उसके ज़्यादा वज़न से झुक जाते हैं, तो मैंने आधे तोड़ दिए थे, आधे रखे थे, तो उससे भी मेरे को दो लाख की बचत हो गई थी। आमदनी की बात अगर आप पूछते हो तो बाग के अंदर आमदनी तीसरे और चौथे साल के अंदर आमदनी फुल शुरू होती है। बाकी पहले दो साल में तो खर्चा निकलता है जो पीछे हमने किया है, आठ दस लाख का जो खर्चा बाग में हमने किया है, सरकार की सहायता के अलावा हमारे घर से सात आठ लाख लग जाते हैं, तो वो दो साल में पूरे हो जाते हैं और आमदनी जो है वो तीसरे साल में प्रॉफिट शुरू हो जाता है।
तीसरे साल शुरू होती है। तो सर, सरकार सरकार जो है एक बागवानी की बात करें तो किसानों को किस तरह से मदद कर रही है? क्या क्या जिस तरह से आप बता रहे थे कि पौधे है उपलब्ध करवाना, जो जल टैंक बनाया, और अब ये जो सौर ऊर्जा की जो ये जो लगा रखा है अपने प्लांट सिस्टम यूनिट, उसको को लेकर के भी क्या कहना चाहेंगे?
आप इसके बारे में <laughs> अगर पूछ ही रहे हो तो मैं आपको डिटेल में बताता हूँ कि सरकार बहुत ही सहायता कर रही है, अगर किसान सहायता लेने वाला हो तो।
जी। जी। हम्म।
टैंक की बात आपने की तो हंड्रेड परसेंट सब्सिडी सरकार ने दी है, जिसका कि साढ़े चार लाख, साढ़े चार लाख रुपए मेरे लगे थे और साढ़े चार लाख रुपए मेरे दे दिए।
जी। जी।
पौधों की बात करो तो पचास परसेंट पेमेंट जो है पौधों की करते हैं। अगर बैरिकेडिंग वगैरह की करो, मेंटेनेंस की करो तो सात आठ हज़ार रुपये जो है ना वो मेंटेनेंस की भी देते हैं। और दूसरा ड्रिप सिस्टम का जो है वो साढ़े पैंसठ पैंसठ परसेंट के करीब वो ड्रिप सिस्टम का देते हैं। और सोलर एनर्जी की बात करो तो उससे तो बल्ले बल्ले है किसान की, कोई खर्चा नहीं होता, फ्री के अंदर पानी चलता है और नब्बे परसेंट सब्सिडी है, जिसमें सिर्फ दस परसेंट किसान को भरने होते हैं। तो मैं तो कह रहा हूँ कि जो मेरी ट्रेडिशनल जो खेती लोग करते हैं, जैसे चने की है, वह ग्वार की है या गेहूं की है, उससे भी सस्ता पड़ रहा है मुझे तो, और आमदनी उससे तीन गुना चार गुना हो रही है।
जी। जी। तो बाकी जो है किसानों को कहेंगे कि इस तरह से जो है खेती करे वो, ताकि जो है एक परंपरागत खेती को छोड़ करके जो है दूसरे पैसे भी उससे बने। चलिए इधर चलते हैं।
हाँ, ये तो बहुत ही अच्छी बात है, ये बागवानी तो बहुत ही अच्छी बात है। आपकी दो साल तक जब खर्चा होता है तब तक तो आप अपनी ट्रेडिशनल क्रॉप भी उसमें कर सकते हो, और उसके बाद में जो है आपकी तीसरे साल में जो है आमदनी शुरू हो जाती है बाग की अच्छी।
हम्म। जी जी। तो यहाँ पे पानी का भी किस तरह से, क्योंकि बालू रेत थी तो पानी के लिए भी दिक्कत आई होगी आपको, पानी कैसे मिला?
पानी भी सरकार ही सप्लाई कर रही है फ्री में, ना हमारा खर्चा लगता है, ना हमें मेहनती या मजदूर रखना पड़ता है।
जी। जी।
हर खेत के अंदर हर किले चार किलों के ऊपर एक एक नक्का दे रखा है और सरकार ही बिजली का बिल भरती है, सरकार ही सप्लाई करती है, सरकार के ही सब मुलाजिम लगे हुए हैं।
जी।
तो ये तो बहुत ही बढ़िया चीज़ है।
सरकार सरकार ने ही सारी चीज़ें हैं वो आपके लिए जो है उपलब्ध करवा दी।
मेरे लिए नहीं, ये सब किसानों के लिए की गई है जनाब।
जी।
ये सारे किसानों के लिए सरकार ही उपलब्ध करा रही है और किसान जो है वो उपलब्ध करवा मतलब ये लेना नेड़े वाला होना चाहिए, उसको स्कीम का पता होना चाहिए। इसकी एडवर्टाइजमेंट थोड़ी सी कम हो रही है, इसलिए थोड़े से किसान जो है ज़्यादा एजुकेटेड नहीं होने के कारण वो बेचारे वंचित रह जाते हैं।
जी। यानी कि जो है किसानों की जो है दिशा बदल दी है इस योजना ने।
यस, बहुत ही ज़्यादा बदल दी है। और इस ये इसके बारे में मैं अब क्या बताऊं, एक ऐसी बात है कि शाहपुरिया गांव के अंदर जो है लोग रिश्ते के लिए भी जब आते थे तो थोड़े से सोचते थे कि यार टिल्ले है, यहाँ कुछ होता नहीं है। अब बाग वाला शाहपुरिया हो गया ये, यहाँ कम से कम पचास साठ बाग लग चुके हैं पिछले दो साल में, और अभी जो है बहुत ज़्यादा लग रहे हैं अनार, अमरूद।
जी। जी। तो ये यहाँ की मिट्टी है वो इसको आ, सही मानती है जिस तरह से आपने हिसार सफ़ेदा लगाया।
One of the best suitable soil है ये ऑर्चर्ड के लिए, बाग के लिए, बागवानी के लिए।
जी।
और जो ये आपका अमरूद है, अनार है, उसके लिए तो बहुत ही बढ़िया है, क्योंकि इसमें जड़ों के अंदर पानी खड़ा नहीं रहता है। जड़ गलन का रोग है और तरह की जो रोग है, फंगस की जो है, वो बहुत ही कम आते हैं यहाँ।
जी।
तो ये सबसे सूटेबल सॉइल है उसके लिए।
जी।
जी
तो और क्या कहना चाहेंगे बाकी किसानों को कि वो वो भी प्रगतिशील किसान बने और बागवानी से जो है इनकम लें?
हाँ, मैं तो यही सलाह देना चाहूँगा कि जिन भाइयों ने बाग लगाए हैं, जिन्होंने इस सारे प्रबंधन इसका किया है, सरकार से जिनको सहायता मिली है, वो उनसे भी कांटेक्ट कर सकते हैं, उनसे पूछ सकते हैं। और हर किसान जो है उनको गाइडेंस करने के लिए भाईचारे के तौर पे और किसानियत के तौर पे उनके लिए तैयार होता है। और मैं तो स्पेशली कहता हूँ कोई भी भाई मेरे पास आ सकता है, मैं हर स्कीम उसको बताने के लिए तैयार हूँ।
जी। तो बाकी इस जो है आपने छः एकड़ में यहाँ पे हिसार सफ़ेदा लगाया, तो अब जो है दूसरी फसल है वो कब तक आ जाएगी आपकी?
दूसरी फसल मेरी ये अक्टूबर के एंड और नवंबर के फर्स्ट वीक तक मेरी मार्केट में आ जाएगी फसल।
यानी कि जो आपका जो है जो है ये एडवांस एडवांस चलता है कुछ दो महीने,
कुछ एक महीने मेरा एडवांस चलता है। ये इस तरह से है जैसे हरियाणा और महाराष्ट्र का है ना, उस तरह का है कि जो ज़मीन पक्की है वहाँ थोड़ा सा लेट होता है। ये बालू रेत है तो ये जल्दी गर्म होती है, यहाँ ज़्यादा हीट मिलती है पौधों को तो जल्दी फ्रूट तैयार होता है,
तो जल्दी एडवांस आने की वजह से कुछ रेट भी ठीक मिलता होगा।
बहुत अच्छा मिलता है। जब पूरी फुल क्रॉप आ जाती है बाज़ार के अंदर तो उस टाइम सस्ता हो जाता है, क्योंकि ये तो एक इकोनॉमिक का रूल ही है।
हम्म,
जब सप्लाई ज़्यादा हो जाएगी और डिमांड तो उतनी रहेगी तो वो सस्ता हो जाएगा। लेकिन ये एक महीना, कम से कम एक महीना जो है एडवांस आता है यहाँ और बहुत अच्छे रेट मिल जाते हैं।
धन्यवाद। तो ये थे हमारे साथ जो है हमने आपको दिखाई तस्वीरें कि एक जो है दिशा बदल दी है बागवानी की बात करें और सब कुछ यहाँ पे जिस तरह से पानी भी और जो है पौधे भी और जैसे लाइट्स भी, तो तमाम जो है सरकार की ऐसी योजनाएं हैं जिनका फ़ायदा उठा करके यहाँ पे जो है काफ़ी जो है किसान हैं वो शाहपुरिया में बागवानी से जुड़े हैं और उनके लिए प्रेरणा बने हैं साहब राम गोदारा, जिन्होंने सही राम गोदारा, जिन्होंने जो है इस इलाके में एक नई जान पैदा की है। ये कह सकते हैं कि जो बालू रेत में जो है इन्होंने बाग लगा दिए हैं और लाखों रुपए जो है सालाना जो है मुनाफा ले रहे हैं। तो इस वीडियो को आप ज़्यादा से ज़्यादा शेयर ज़रूर कर दीजिए, क्योंकि दी Sadaknama डॉट कॉम की जो चुनाव यात्रा है वो ऐलनाबाद विधानसभा क्षेत्र के तमाम गाँवों में जा रही है और हम आपको तमाम जो अनछुए पहलुओं से रूबरू करवा रहे हैं। और ख़ास करके क्योंकि ये खेती बाड़ी से जुड़ा हुआ इलाका है तो यहाँ पे जो प्रगतिशील किसान हैं उनसे भी आपको लगातार मिलवा रहे हैं। इस वीडियो को शेयर ज़रूर कर दीजिए ताकि तमाम किसानों तक ये जानकारी पहुँचे। बहुत बहुत शुक्रिया।